Electrical talk में आज हम एक वाटर फाउंटेन के साथ इलेक्ट्रिकल सप्लाई को कैसे प्रोवाइड किया जाता है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे।
So hi friends, welcome to Ashutosh Electrical Architecture with your host Svz A*Nath, a step ahead from imagination. अगर आप इस चैनल को पहले बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन में ऑल ऑप्शंस को क्लिक कर दीजिए। साथ ही साथ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए।
देखिए, वाटर फाउंटेन के साथ इलेक्ट्रिकल सप्लाई को प्रोवाइड करने के लिए वहाँ पे वाटर फाउंटेन और इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड तक एक ट्रेंच करना पड़ेगा, जहाँ पे एक पीवीसी पाइप के माध्यम से हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई को डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स या फिर फीडर पिलर से लेके वाटर फाउंटेन तक पहुंचा पाएंगे। तो इसी तरह से एक वाटर फाउंटेन के साथ इलेक्ट्रिकल सप्लाई को प्रोवाइड करने के लिए पहले हमें एक केबल ट्रेंच करना पड़ेगा, जहां पे एक पीवीसी पाइप को लिंक करेंगे और उसके अंदर इलेक्ट्रिकल सप्लाई को वाटर फाउंटेन के साथ प्रोवाइड करेंगे।
वाटर फाउंटेन के साथ इलेक्ट्रिकल सप्लाई को प्रोवाइड करने के लिए हमें एक ट्रेंच करना पड़ेगा, जहां पे एक पीवीसी पाइप के माध्यम से सर्विस वायर को फीडर पिलर तक कनेक्शन करना पड़ेगा और इसी तरह से वाटर फाउंटेन के पास इलेक्ट्रिकल सप्लाई को प्रोवाइड किया जाता है। अगर आपको इलेक्ट्रिकल टॉक का इस एपिसोड से कुछ नॉलेज मिला है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। साथ ही साथ एक्सटर्नल इलेक्ट्रिकल वर्क से जुड़े नॉलेजेबल वीडियो के बारे में जानने के लिए आशुतोष इलेक्ट्रिकल आर्किटेक्चर चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन में ऑल ऑप्शंस को क्लिक कर दीजिए। Thank you.